नमस्कार दोस्तों, Shankar electronic चैनल में आप लोगों को स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप लोगों के सामने मैं ultra slim फ्लैट इक्कीस इंची का टीवी लेकर आया हूं। इसमें मैंने प्लेट डाले हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। दोस्तों, ये टीवी जो जिसका है, ये बंदा वो कहीं और लेकर गया था कारीगर के पास बनवाने के लिए, तो ये नहीं बन पाया, तो मेरे पास लेकर आया है। मैंने इसमें अपना प्लेट नया डाला। जैसे मैंने सारे प्लेट को कनेक्शन किया और मेन बोर्ड को चालू किया, 220 वोल्टेज को अंदर दिया, ऐसे ही इसका अठारह जीरो तीन ख़राब हो गया और इसका रेजिस्टेंस लोड वाली जो 110 वोल्टेज एच टी पे जाती है ख़राब हो गया। तो मैंने इसको रेजिस्टेंस को निकाल कर दूसरा लगाया और अठारह जीरो तीन को भी दूसरा लगाया, लेकिन ये टीवी ऑन नहीं हुआ। तो आज मैं इसी पे एक वीडियो बना रहा हूँ। यदि वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर नया वीडियो आपको मिलता रहे। अब मैं आपको बता रहा हूँ, जो यो कॉइल से चार तार निकलता है, दो वर्टिकल का और दो हॉरिजॉन्टल का, ये तार उसी बंदा का है जो कारीगर है, जो लगाकर छोड़ दिया है, अपना प्लेट लगाया और इसको निकाला नहीं। मैंने भी ऐसे ही लगा दिया, यहीं पे गलती वो किया है। चारों जितने कॉइल पे जितने टाँके लगे हैं नए नए दिख रहे हैं, इसमें नया तो कर दिया है लेकिन वो ध्यान नहीं दिया और वो फंस गया। तो मैं भी ध्यान नहीं दिया, मैं भी लगा दिया। तो क्या गलतियां है इसमें आपको मैं बताऊंगा। जैसे मैंने इस टीवी को ऑन किया, वैसे ही टीवी से आवाज़ आ रही थी प्लेट से, जैसे लग रहा है एच टी आवाज़ कर रही है। और तो मैंने सोचा कि एच टी शायद ज़्यादा वोल्टेज निकाल रहा है इसलिए आवाज़ कर रहा है। तो मैंने इसको घुमाया भी और नहीं कुछ कंट्रोल हुआ। तो यही बीमारी मैं आपको बता रहा हूँ कि कहाँ से फॉल्ट था ये और कहाँ पे इसका वायर लगाना चाहिए, जो कि इसमें जो वायर है एक गलती किया था और इसी गलती के कारण आप भी इस गलती को ना करें। मैं आपको एक नया ट्रिक बताऊंगा, इस वीडियो को देखने के बाद आप गलती ना करेंगे। तो डिजिटल मल्टीमीटर से हम इसको नापेंगे और कैसे नापेंगे और कहाँ कहाँ पर वायर लगाएंगे, जो डिजिटल मीटर का जो वायर होता है तो इसी से हम नाप करके आपको बता देंगे कि हाँ यहाँ पे वर्टिकल का है और यहाँ पे हॉरिजॉन्टल का है। तो डिजिटल मल्टीमीटर को मैं ओम्स पे सेट कर लिया है और वो भी 200 पे। तो 200 पे सेट तो कर लिया है, मगर इसमें कभी भी आप इसको नापेंगे तो इसका जो जेक होता है हॉरिजॉन्टल का चारों तार, इसको बाहर कर लीजिएगा, इस प्लेट से बाहर कर लीजिएगा, तभी आप अच्छी तरह से इसको नाप सकते हैं। तो ये चारों वायर मैंने इसको बाहर कर लिया है। अब मैं इसको नापूंगा कि कितना कंटिन्यूटी बता रहा है, ये कितना ओम्स बता रहा है। तो यहाँ पे बता रहा है 9.5, ये 10 ओम्स के करीब में जा रहा है। यहाँ 10 ओम्स आ रहा है वर्टिकल पे, तो समझिए वर्टिकल का है ये। और ये यहाँ पे हम देख रहे हैं 3.3, यहाँ पे 3.3 ओम्स बता रहा है। तो यहाँ पे इतना आना चाहिए, जो कि यहाँ बंदा इसको लगाया था। तो यहाँ पे देखिए 1.5 तक जा रहा है, ये 1.5 ओम तक बता रहा है। तो यही पे गलती किया था और वो ध्यान नहीं दिया, मैं भी ध्यान नहीं दिया, मैं भी लगा दिया। तो इसके कारण इसका 1803 और रेजिस्टेंस ख़राब हो गया। और मैं आपको बताऊंगा कि ये जो प्लेट है, आप कभी भी नया प्लेट डालते होंगे तो क्या करते हैं, इस प्लेट को आप दाहिने लगा देंगे या बाएं लगा देंगे बॉडी काट करके, या आगे लगा देंगे। लेकिन मैं अभी आपको बताऊंगा एक नया ट्रिक कि कभी आप नया प्लेट डालें तो इस प्लेट को जितने सारे रेजिस्टेंस लगे होते हैं, सारे रेजिस्टेंस एक एक करके आप उसी में लगाइए जो कंपनी का होता है बटन, उसी में लगाइए। कैसे कैसे लगाएंगे, एक एक निकाल करके यहाँ से निकालिए तो वहाँ पर रखिए, यहाँ से निकालिए वहाँ पर रखिए, यहाँ से निकालिए वहाँ पर रखिए, वहाँ से निकालिए वहाँ पर रखिए, ऐसे एक लाइन से सब रेजिस्टेंस निकाल कर रख लीजिए इसमें से। और जो इसका जो टीवी का बॉडी है जो इसमें फिटिंग हुआ है, तो उसको निकाल करके जितना पुराना रेजिस्टेंस है बाहर कर लीजिए और इसको ऐसे ही लगा दीजिए जैसे मैंने इसको लगा कर आपको दिखा रहा हूँ। एक एक रेजिस्टेंस को मैंने बिल्कुल वैसे ही लगाया है जैसे ये लगा हुआ था।
तो पुराना रेजिस्टेंस जो था महीन था, पतला था, तो अंदर से लगा हुआ था, जो कि ये मोटा रेजिस्टेंस है, ये अंदर से नहीं लग पाएगा, इसीलिए मैं उस पर से लगा दिया हूँ ऊपर से। और menu button, minus button, plus button, जितना बटन है, ओके बटन, जितना इसमें बटन है सारे बटन ओके मतलब कि काम कर रहा है। अब मैं इसको फिट करूँगा, आपको दिखाऊँगा कि कैसे ये काम कर रहा है, किस प्रकार ये काम कर रहा है। क्योंकि यदि आप भी लगा देंगे प्लेट जल्दीबाजी में तो ये वर्क नहीं करेगा। कहीं इसका बटन जो वैल्यू का दाबेंगे तो वॉल्यूम का तो ये चैनल बताएगा। तो आप ऐसे बिल्कुल बढ़िया से काम करेंगे तो बिल्कुल ऐसे सेट कर लेंगे इस वीडियो को देखने के बाद। तो अब मैं चेक करूंगा इसको ए बी सिस्टम लगा करके और आपको दिखाऊंगा आगे शीशा पर कि किस प्रकार ये काम करेगा। तो ये मैं इसको जैक को अंदर लगा रहा हूँ, प्लेट से कंटेक्ट कर रहा हूँ। जब कंटेक्ट कर लूँगा उसके बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ शीशा पे कि देखिए शीशा पे कितना इसका जो बटन काम कर रहा है कि कैसे काम कर रहा है। तो मैं ले चलता हूँ आपको आगे। मैंने टीवी को ऑन कर लिया है और अब चलता हूँ आगे दिखाने के लिए। ये टीवी देखिए चल रहा है टीवी, और मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे कैसे इसका बटन काम कर रहा है, प्लस माइनस और चैनल प्लस माइनस और ओके और स्टैंड बाई मोड। तो आपको मैं दिखा रहा हूँ, बिल्कुल वैसे ही काम करेगा जैसे पहले काम करता था। अब बिल्कुल वैसे ही सेट हुआ है, कोई कह नहीं सकता है कि अलग से प्लेट इसमें लगा हुआ है, बिल्कुल सेम बिल्कुल काम करेगा वैसे ही। तो आप ऐसे काम कीजिएगा तो आपका परेशानी नहीं होगा और बॉडी का भी सेफ्टी बना रहेगा, क्योंकि बहुत लोग बॉडी को ख़राब कर देते हैं, प्लेट को लगा देते हैं बटन वाला। तो ऐसे काम ना कीजिएगा। और मैं आपको बता रहा हूँ कि जब भी आप इस प्लेट को लगाइएगा तो जितने इसका बटन है सारे बटन नया कर दीजिए, क्योंकि पुराना बटन काम नहीं करता है सही से। सारे बटन नया कर दीजिए और सारे बटन को जब नया कर देंगे तो बिल्कुल ये प्लेट बिल्कुल ओके काम करेगा, बिल्कुल नया की तरह काम करेगा, कंपनी की तरह काम करेगा। जैसे मैंने इसको किया हूँ वैसे आप इस काम को कर सकते हैं। यदि इस वीडियो से आपको कुछ नया सीख मिला है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं वीडियो को समाप्त करता हूँ और मैं आपको thanks करता हूँ मेरे वीडियो को देखने के लिए।